Hello guys, welcome to TechTorial. TechTorial में सबका स्वागत है गाइस। लेकर आए हुए एक अपकमिंग फोन जो कि बहुत ही जल्दी इंडिया में लॉन्च होने वाला है, जो कि है Redmi 9 Power। जी हाँ गाइस, यहाँ पर Redmi Note 9 या फिर Redmi 9 Prime के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, यह है गाइस Redmi 9 Power जो कि बहुत ही जल्दी लॉन्च होने वाले हैं हमारे इंडिया में। चलिए दोस्तों बात करते हैं इसके बारे में, कौन कौन सी Specification इस फोन में, साथ ही साथ इसके प्रोसेसर, कैमरा कैसा है, बैटरी कैसी है, साथ ही साथ फ़ोन लेना चाहिए या नहीं, उसके बारे में गाइस बात करेंगे। चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। बात करें ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में तो यहाँ पर आपको मिलता है Android 10 operating system. Custom UI की बात करें तो मिलेगा गाइस मी यूआई। बात करें अगर डिस्प्ले के बारे में तो यहाँ पर मिलता है 6.53 इंच का IPS LCD with water drop notch मिलेगा गाइस इस फोन में। साथ ही साथ इसके जो स्क्रीन प्रोटेक्शन है वो है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास वर्जन 3। अगर बात करें गाइस प्रोसेसर के बारे में तो यहाँ पर मिलता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 662 का ऑक्टा कोर 2 गीगाहर्ट्ज़ का प्रोसेसर। बात करें ग्राफिक्स के बारे में तो यहाँ पर मिलेगा 6 एड्रेनो 610 का ग्राफिक्स, फोर जीबी का रैम मिलता है गाइस, सिक्सटी फोर जीबी का इंटरनल स्टोरेज मिलता है जिसका आप एक्सपेंड कर सकते हैं फाइव ट्वेल्व जीबी तक, मतलब फोर सिक्सटी फोर का वेरिएंट मिल रहा है, सिक्स सिक्सटी टू का ऑक्टा कोर टू पॉइंट टू गीगाहर्ट्ज़ का प्रोसेसर आपको इस फोन में देखने को मिलेगा। तो गाइस अभी बात कर लेते हैं कैमरे के बारे में तो यहाँ पर मिलता है क्वाड कैमरा, चार चार कैमरा देखने को मिलता है रियर में, जो कि फोर्टी एट मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर कैमरा है, एट मेगापिक्सल का ultra wide angle camera, two megapixel का डेप्थ कैमरा एंड 2 मेगापिक्सल का आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा मैक्रो कैमरा। बात करें LED focus and LED flash के बारे में एंड ऑटो फोकस के बारे में तो दोनों गाइस इस फोन में देखने को मिलता है। बात करें फ्रंट कैमरे के बारे में तो यहाँ पर मिलता है एक ही front camera, single front camera जो कि है 8 मेगापिक्सल का। बैटरी परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पर आपको मिलता है मॉन्स्टर बैटरी 6000 mAh का Li polymer 18 watt fast charging support के साथ आपको यहाँ पर बैटरी देखने को मिलता है। कनेक्टिविटी नेटवर्क की बात करें तो फोर जी स्मार्टफोन यहाँ पर फाइव जी इंक्लूडेड नहीं है। फिंगरप्रिंट सेंसर की बात करें तो आपको यहाँ पर मिलता है साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर। अभी गाइस फोन लॉन्च कब है, Price कितना होने वाले हैं, तो Price के बारे में बात करते हैं तो Price अंदाजा ये लगाया जा रहा है कि ten thousand nine hundred ninety nine rupees, मतलब ग्यारह हज़ार में आपके फोन देखने को मिलेगा। लॉन्च कब है तो लॉन्च है ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर, मतलब और दो दिन बाद ये फ़ोन लॉन्च है गाइस, और एक्सपेक्ट डेट नहीं है, उसी दिन लॉन्च होगा और आपको उसी दिन First Sell भी मिल जाएगा। ये वेबसाइट ने, रेडमी की वेबसाइट में ये अनाउंस कर दिया गया है कि वहाँ पर आप First Sell आपको ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर को, मतलब दो दिन बाद आपको ये फ़ोन देखने को मिलेगा। अभी गाइस सवाल निकल कर आता है कि ग्यारह हज़ार में क्या ये फ़ोन आपको लेनी चाहिए या नहीं। तो गाइस मैं कहूँगा कि अगर आप एक बजट फ़ोन ढूंढ रहे हैं जहाँ पर आप थोड़ा बहुत काम भी करोगे, थोड़ा बहुत गेमिंग भी करोगे और फोटो क्लिक भी करोगे, ऐसे सारे काम के लिए बजट फ़ोन अगर आप ढूंढ रहे हो तब ग्यारह हज़ार में आप ये फ़ोन ले सकते हो, क्योंकि यहाँ पर आपको जो प्रोसेसर मिलता है वो उतना खास नहीं है, सिक्स सिक्सटी टू का है, टू गीगाहर्ट्ज़ का, लेकिन उतना बुरा भी प्रोसेसर नहीं है। यहाँ पर आप छोटे उतने बजट में ज़्यादा प्रोसेसर आपको मिलेंगे नहीं, तो यहाँ पर उतना प्रोसेसर मेरे हिसाब से ठीक ठाक है। ये बात थी। साथ ही साथ यहाँ पर आपको चार चार कैमरा मिलता है, फोर्टी एट, एट टू टू यहाँ पर साथ, और जो सेल्फी कैमरा है या फिर फ्रंट कैमरा मेरे हिसाब से गाइस वहाँ पर सिक्सटीन मेगा पिक्सल का देना चाहिए था, लेकिन उन लोगों ने एट मेगा पिक्सल का दिया है, पता नहीं क्यों। और बैटरी तो बहुत मेरे लिए बहुत बड़ा थम्स अप है, क्योंकि बैटरी सिक्स थाउजेंड एम एच की है, eighteen watt fast charging support है, मतलब फ़ोन करते रहो, काम करते रहो, बैटरी की चिंता नहीं है, वो कभी ख़त्म ही नहीं होगा, टेंशन नहीं है। बाकी सारे चीज़ें की बात करें तो सब कुछ मेरे हिसाब से ठीक ठाक ही है, सिर्फ प्रोसेसर को छोड़ के, प्रोसेसर को मैं कुछ नहीं कहूँगा, बाकी सब कुछ स्क्रीन से लेके सब कुछ जो है फ़ोन में सब कुछ मेरे हिसाब से तो ठीक है। अभी आप लोग कमेंट कर बताना कि कितने लोग हैं जो First Sell ये फ़ोन खरीदने वाले हैं या या फिर ये फ़ोन खरीदना चाहिए या नहीं, वो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। तो बस दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल में सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाओ। कोई भी सवाल नीचे कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं, मेरे Instagram में पूछ सकते हो। मैं मिलता हूँ वीडियो के साथ टॉपिक के साथ। Good bye.